हे फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back to my channel again. मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त सुबोध रावत। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छी न्यूज़ है कि SuperStarSinger का Season 2 आज से Saturday 23rd of April से शुरू होने वाला है और ये Sony टीवी पर आएगा रात को 8 बजे और ये हर वीकेंड में you know Saturday and Sunday को रहेगा। तो 23rd and 24 से शुरू होगा ये। तो आज मैं इसकी बात कर रहा हूँ, यहाँ पे जो contestants इसमें जो फाइनल फाइनल हुए हैं, you know जो सारे contestants हैं उनकी बात कर रहा हूँ और इसका ओवरऑल format कैसा रहेगा और इन सिंगर्स की अपनी क्या क्वालिटीज़ हैं, तो मैं उस सब के बारे में आपसे बात करूँगा यहाँ पे। तो सबसे पहले इस शो की बात करते हैं साथियों, ये Season 2 है तो इसमें टोटल you know 5 captains हैं। तो captains मीन्स वो मेंटोर हैं बेसिकली, और uh, उन 5 captains के साथ में you know 3 singers, 3 हमारे यंग जो आर्टिस्ट हैं contestants, वो एसोसिएट रहेंगे उन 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 you know captains के साथ में। तो उन captains की अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेंगी कि uh, वो इन इन सिंगर्स को you know उनकी उनकी जो सिंगिंग क्वालिटी है उसको वो कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। मतलब ऐसा होता है कि वो सीख के तो सारे आए हुए होते हैं, तो ऐसा नहीं कि ओवरनाइट उनको you know completely change कर देंगे या ट्रांसफॉर्म कर देंगे, ऐसा नहीं होता। लेकिन वो उनको सजेशन दे सकते हैं, गाइड कर सकते हैं कि आप में क्या क्या चीज़ में इंप्रूवमेंट हो सकती है। तो captains के ऊपर भी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज यहाँ पे है। तो साथियों, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं सिंगर्स की, तो टोटल जो अभी तक फाइनल जो नाम आए हैं वो 16 है टोटल। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि इसमें you know her captain के साथ में 3 लोग होंगे, तो टोटल मुझे लगता है कि 15 फाइनल होंगे और ये 15 जाएंगे आगे के पूरे you know जब तक ये शो चलेगा, और उसमें फिर एलिमिनेशंस होंगे। तो एलिमिन एलिमिनेशन का जो इसका format है वो इस तरीके से है कि जजेस की अपनी you know अपना डिसीजन होगा, जजेस का अपना डिसीजन होगा इसमें, और पब्लिक वोटिंग होगी, उसके बेसिस में you know eliminations होंगे इसके you know week by week basis में। तो साथियों बात करते हैं यहाँ पे जो contestants हैं, एक से एक धुरंधर contestants है इसमें, you know to be very honest, आप ये नहीं कह सकते कि ये बेस्ट है ये वो बेस्ट है, मतलब मुझे लगता है कि सारे ही बेस्ट है अपने आप में, you know. और छोटे बच्चे होते हैं ये, तो इनकी आवाज़ डिफरेंट होती है, you know जो जो टीनेजर से ऊपर चले जाते हैं, एडल्टहुड में आते हैं, जो 17 18 ईयर्स या 16 17 18 की जो आवाज़ होती है वो थोड़ी डिफरेंट हो जाती है, वो थोड़ी मैच्योर्ड होती है आवाज़। तो ये आवाज़ बच्चों की है तो उतनी मैच्योर्ड नहीं होती है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं तो जो ओवरऑल जो एज है यहाँ पे वो है 2 ईयर्स से लेकर 15 ईयर्स, 2 ईयर्स से लेकर के 15 ईयर्स तक की एज के contestants ने पार्टिसिपेट इसमें you know किया था। तो इसमें जो 16 नाम आए हैं उनमें जो सबसे जो यंगेस्ट जो कंटेस्टेंट हैं वो हैं Kishtwar you know Jammu and Kashmir से समृद्धि सेन, तो वो सबसे यंगेस्ट कंटेस्टेंट हैं। और जो सबसे ओल्डेस्ट contestants इसमें हैं वो हैं अरुणा दास और आर्यनंदा you know बाबू, तो ये दोनों 14 ईयर्स की हैं। तो ये बात हो गई है contestants की एज की, यहाँ पे बात करते हैं। अब जो contestants की बात यहाँ पे हम करते हैं तो टोटल जो नाम है मेरे पास, जो लिस्ट है मैं आपको सुनाता हूँ, और मैंने अपनी उनकी एक डेफिनेशन दी हुई है कि वो किस you know category में फिट होते हैं, या उनको मैं अपने अपने एंगल से अगर मेरे से आप पूछेंगे मैं उसको कैसे डिफाइन करूंगा। तो सबसे पहले साथियों पे बात करते हैं you know प्रांजल बिस्वास की। प्रांजल बिस्वास 12 इयर्स ओल्ड हैं और ये वेस्ट बंगाल से आते हैं। और ये जो है, मैं इनको बोलता हूँ ये सूफी फोक के उस्ताद हैं, बहुत ज़बरदस्त सिंगर हैं, in fact you know Sufi folk के उस्ताद हैं ये। फिर है ऋतुराज। ऋतुराज जो है कैलिकट केरला से आते हैं, ये 10 इयर्स ओल्ड हैं, बच्चे हैं, और इनको मैं बोलूँगा ये Underdog उस्ताद हैं। तो ये you know overall competition पे आप इन पे नज़र रखिएगा, ये Underdog उस्ताद हैं। उसके बाद है VishwajaJadhav, ये फीमेल contestants हैं, ये 12 इयर्स ओल्ड हैं, ये विरार महाराष्ट्र से आती हैं और आपने देखा होगा कि इनके फादर भी you know वहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करते हैं। तो इनको मैं बोलूँगा ये इनकी जो आवाज़ है तीखी प्लेबैक Singing की आवाज़ है इनकी, और ये भी अच्छी सिंगर हैं। इसके बाद आते हैं MohammadFaiz। तो MohammadFaiz जो है वो 13 इयर्स के हैं, 13 साल के हैं, ये राजस्थान से आते हैं और काफ़ी अच्छे सिंगर हैं इनफैक्ट you know. और इनको मैं बोलूँगा ये एक रॉक स्टार हैं विद the matured voice. इनकी जो वॉइस है मैच्योर्ड वॉइस मुझे लगती है बच्चों के एंगल से अगर मैं बोलूँ, और ये रॉक स्टार हैं मेरे, मेरे हिसाब से। <clears throat> इसके बाद आती हैं AryanandaBabu, ये कैलिकट केरला से आती हैं और ये 14 इयर्स की हैं और इनको मैं बोलूँगा कि ये मेलोडी की प्रिंसेस हैं। इसके बाद आती हैं SamradhiSen, ये सबसे छोटी contestant हैं, ये 8 इयर्स की हैं और ये जम्मू एंड कश्मीर से आती हैं और इनको मैं बोलूँगा ये छोटी तानसेन है। और इसके बाद आती हैं SargamKushwaha, ये 13 इयर्स की हैं और ये मध्य प्रदेश से आती हैं और इनको मैं बोलूँगा कि इनकी आवाज़ जो है वो एक कशिश वाली आवाज़ है, मतलब खींचती है आपको तरफ, आपको अपनी तरफ। और ये सीखी हुई सिंगर नहीं है, इनफैक्ट इन्होंने इन्होंने खुद बोला था कि इन्होंने लोगों को देख के, you know IndianIdol के जो सिंगर्स थे हमारे, अ, 12 के, उनको देख के इन्होंने you know सीखा है। तो ये इन पे भी आप नज़र बना के रखिएगा। और इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे SayantaniKanjilal की, और ये 11 इयर्स की हैं, ये वेस्ट बंगाल से आती हैं और इनको मैं बोलूँगा ये सुरों की प्रिंसेस हैं, सो सुरों की राजकुमारी हैं ये। आ, इसके बाद आती हैं HarshitaBhattacharjya जी, आ, ये गुवाहाटी असम से आती हैं। इनको मैं बोलूँगा ये क्यूट मेलोडियस वॉइस है, तो अच्छी लगती हैं, क्यूट हैं, मेलोडियस वॉइस है। आ, इसके बाद आते हैं RohanDas। तो RohanDas 11 इयर्स ओल्ड हैं, ये वेस्ट बंगाल से आते हैं और इनको मैं बोलूँगा ये एक नटखट वाली वॉइस है इनकी, तो नटखट जैसे किशोर कुमार की जो अदा होती थी नटखट वाली, वो इनके अंदर में है। आ, इसके बाद आते हैं SoyabAli। SoyabAli 11 इयर्स ओल्ड हैं और ये मेवात हरियाणा से आते हैं और इनको मैं बोलूँगा ये कव्वाली के उस्ताद हैं, कव्वालों के उस्ताद हैं ये।
इसके बाद आते हैं PratyushAnand। PratyushAnand 13 इयर्स ओल्ड हैं, ये भोपाल मध्य प्रदेश से आते हैं और इनको मैं बोलूँगा ये सुरों के प्रिंस हैं, तो सुरों के राजकुमार हैं ये। अ, समायरा महाजन, समायरा महाजन 10 इयर्स ओल्ड हैं और ये बटाला पंजाब से आती हैं और, अ, इनको मैं बोलूँगा ये, ये एक तरीके से हिडन मेलोडी है, तो इन पे भी आप नज़र बना के रखिएगा अपनी। अ, इसके बाद आते हैं चैतन्य वैश्य। चैतन्य वैश्य जो है वो 13 इयर्स ओल्ड हैं और ये पटियाला पंजाब से आते हैं। अ, चैतन्य वैश्य को मैं बोलूँगा ये, अ, सुखविंदर हैं, ये हमारे जूनियर सुखविंदर सिंह है बेसिकली। और, अ, इसके बाद आते हैं मनी, अ, छोटा सा एक धमाका है ये भी, और ये 11 इयर्स ओल्ड हैं, ये आते हैं धर्मकोट पंजाब से। अ, इनको मैं बोलूँगा ये ऊंचो, ऊंचे सुरों के उस्ताद हैं ये। अ, इसके बाद आती हैं अरुणा दास, लास्ट, अ, कंटेस्टेंट यहाँ पे, ये कोलकाता वेस्ट बंगाल से आती हैं, ये 14 इयर्स ओल्ड हैं। अ, इनको मैं बोलूँगा ये एक क्लासिकल मेलोडी है, तो ये classical you know melodious, a, a, voice है इनकी। तो साथियों ये ओवरऑल लिस्ट हो गई है 16 की और यहाँ से शो शुरू हो जाएगा, ज़बरदस्त शो होने वाला है। आप देखिए, आप बताइए you know comment करके कि आपको कौन से सिंगर्स इसमें लग रहे हैं जो आगे जा सकते हैं, जीत सकते हैं, और you know और जो हिडन टैलेंट है, you know Underdog है, आप कमेंट करके आप जरूर बताइएगा इसमें। साथियों अगर हम इनमें इनके जजेस की बात करते हैं तो 3 जजेस यहाँ पे हैं, आ, you know Himesh Reshammiya जी यहाँ पे हैं, अलका याग्निक जी यहाँ पे हैं और जावेद अली जी यहाँ पे हैं। तीनों धुरंधर you know अपने आप में, आ, सिंगर्स हैं ज़बरदस्त, और हिमेश रेशमिया जी तो ज़बरदस्त you know musician भी हैं। और captains की यहाँ पे जब बात करते हैं हम लोग, आ, you know 5 captains हैं, 5 में से जो 4 कैप्टन हैं वो इंडियन आइडल 12 के सीजन से निकले हुए हैं, जो अभी पिछला सीजन किया हुआ है। और, अ, सलमान अली जो है वो उसके पिछले से पिछले सीजन के थे, सीजन ट्वेल्व, अ, टेन, सीजन टेन के, you know, tenth के विनर थे वो। तो ये ज़बरदस्त you know सारे के सारे captains हैं। Pawandeep Rajan जीते थे और उसके बाद you know top 4 बाकी के captains में हैं ArunitaKanjilal, अ, MohddDanish and you know Sayli Kamble. साथियों आप मुझे ये भी बताइए कि कमेंट करके बताइए कि आपका फेवरेट कैप्टन कौन है और क्यों है वो आपका फेवरेट कैप्टन, और जो भी, अ, सिंगर्स बच्चे उन captains के साथ में एसोसिएट हुए हैं, आप ये कमेंट करके बताइए कि are you happy with them, you know आपको सही लगता है कि वो सही कंटेस्टेंट सही कैप्टन के पास में पहुंच गए हैं। कुछ कैप कुछ contestants फाइनलाइज हो चुके हैं कैप्टन के साथ में, कुछ होने हैं जो हमको आज you know रात को पता चल जाएगा और कल तक पता चल जाएगा। जिसके मुझे लग रहा है ये ज़बरदस्त कंपटीशन होने वाला है। ये इतना ईजी नहीं रहेगा किसी के लिए भी जीतना, क्योंकि मैंने इनको देखा है, इनके पुराने भी वीडियोस मैंने काफ़ी लोगों के इनमें देखे हैं, इन्होंने बहुत जगह और जगह भी पार्टिसिपेट किया हुआ पहले, ऐसा नहीं कि ये सीधे सीधे यहाँ पे आ गए हैं। अ, केवल मैं सरगम कुशवाहा को छोड़ करके मैं बोल सकता हूँ कि सारे लोग you know कर चुके हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वो करते रहते हैं। तो मज़ा आने वाला है to be very very honest, इस, अ, you know पूरे शो के अंदर में। तो आपको मैं ये बता दूं साथियों कि मैं हर दिन वीकेंड में Saturday एंड Sunday मैं you know in episodes का अपनी तरफ से रिव्यू दूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि you know कैसा ये पूरा शो एपिसोड गया और कैसी सिंगिंग रही वहाँ पे लोगों की, क्या you know reactions थे वहाँ पे जजेस के और captains के, तो कैसा था वो मैं सब आपको बताऊंगा। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला, आप you know मेरे सारे you know videos को आप देखिएगा। और uh, मेरा भी इनमें कोई फेवरेट है, uh, मतलब वो फीमेल भी हो सकती है या मेल भी हो सकता है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, कैप्टन भी और you know वो contestant भी। लेकिन मेरा फेवरेट का मतलब ये नहीं है कि मैं ये बोल रहा हूँ कि वो आप उनको वोट दें या मैं उनको वोट देने वाला हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मैं ये बोल रहा हूँ कि मेरी एक विश है कि वो जीते, ठीक है। लेकिन जो अच्छा contestant होगा, जो अच्छा सिंगर होगा, मैं अल्टीमेटली तो यही चाहूँगा कि वो ही जीते, लेकिन फेवरेट मतलब फेवरेट होता है, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। और आपको जो पसंद है आप उनको वोट करिए अपनी तरफ से और सपोर्ट भी कीजिए। सारे यंग बच्चे हैं, इनको आप ज़बरदस्त you know अपनी तरफ से पूरा सपोर्ट कीजिए इनको, इनको आप, इनको आपके सपोर्ट की, आपके विशेष की ज़रूरत है। तो साथियों, इसके साथ ही मैं अपना ये वीडियो ख़त्म करता हूँ। मैं आपको जल्दी मिलूंगा अपने नए वीडियो में। Thank you so much for love and support. Good bye and जय हिंद साथियों।